Rishi और हिमांशी को तो कौन ही होगा जो नहीं जानता होगा। Glam Couple के नाम से फेमस ही क्यूट से कपल की शादी को साढ़े तीन साल हो गए हैं और अब इन दोनों ने अलग होने का फैसला किया है। पर इस डिवोर्स के पीछे छुपे हैं बहुत सारे झूठ। क्यों ऋषि ने शादी के बाद हिमांशी के यूट्यूब चैनल Glam Girl का नाम बदलकर Glam Couple रख लिया? कैसे डिवोर्स अनाउंस करने से चार हफ्ते पहले ही ये कपल ओ मेरा कुट्टू ओले मेरा मुट्टू कर रहे थे। अगर अब ये प्यार था तो चार हफ्ते के बाद डिवोर्स तक बात कैसे पहुंच गई? और ऋषि पैसों के लिए कैसे यूट्यूब पर ऑडियंस को बेवकूफ़ बनाए जा रहे हैं? Hey guys, it's me Monika and let's talk about कि इस Glam Couple की असली कहानी क्या है। लेकिन आगे बढ़ने से पहले ऐसे ही गॉसिप के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। ये बात तो किसी से छुपी नहीं है कि ब्लॉगिंग में पैसा बहुत है, स्पेशली जो बहुत ही पहले से इस रास्ते में आ गए थे उनका तो मैं क्या ही बोलूँ। हिमांशी ने दो हज़ार सोलह में Glam Girl के नाम से अपना यूट्यूब चैनल चलाया था और इस रास्ते में उन्हें पैसा और फेम दोनों ही बहुत मिला और आज उन्हें पाँच मिलियन लोग फॉलो करते हैं। पर इसी सक्सेस के बीच हिमांशी की एक फैमिली फंक्शन में ऋषि से मुलाकात होती है और पहली ही मुलाकात में दोनों एक दूसरे को अपना दिल दे बैठे। शुरू में तो दोनों का शादी करने का कोई प्लान नहीं था, पर जब प्यार हद से ज़्यादा हो जाए तो शादी के लिए इंतज़ार भी नहीं होता। दोनों ने अपने घर में शादी की बात रखी। ऋषि की फैमिली को इस रिश्ते से कोई प्रॉब्लम नहीं थी क्योंकि इससे पहले ऋषि सोलह लड़कियों को शादी के लिए रिजेक्ट कर चुका था, तो वो जल्दी से ऋषि की शादी करवाना चाहते थे। पर हिमांशी के पेरेंट्स शुरू में थोड़ा खिलाफ हुए, पर बेटी की खुशी के सामने मान गए और दोनों ने दिसंबर दो हज़ार उन्नीस में शादी कर ली। उस समय ऋषि अपना फैमिली गारमेंट बिजनेस संभाल रहे थे और बहुत ही अच्छा कमा लेते थे, पर फिर भी फेम की कमी थी और बस उसी लालच में ऋषि ने अपना खुद से कुछ शुरू करने की जगह हिमांशी का लाखों के फैन बेस का चैनल को ही अपना नाम दे दिया और इसका नाम बदलकर Glam Couple रख दिया। इतना ही नहीं, ऋषि ने चैनल में चार साल के कंटेंट को बदलकर अपने हिसाब से कंटेंट डालना शुरू कर दिया, जो शुरू से ही हिमांशी के फैंस को पसंद नहीं आ रहा था। पर हिमांशी के लिए वो फिर भी चैनल को फॉलो कर रहे थे और सब कुछ बढ़िया चल रहा था। Glam Couple चैनल पर वीडियोस आती रही और लोग दोनों को बहुत पसंद भी करने लगे। पर अचानक से एक जून दो हज़ार तेईस को हिमांशी ने अपने चैनल पर आकर अनाउंस किया कि उन्होंने और ऋषि ने एक दूसरे से अलग होने का फैसला कर लिया है और वो डिवोर्स ले रहे हैं। और बस तब से ही जो उनके चैनल के हार्डकोर फैंस थे उन्होंने अपना गुस्सा दिखाना शुरू कर दिया। अब आप सोचेंगे कि सभी फैंस दोनों में बट गए होंगे, कोई ऋषि के खिलाफ होगा तो कोई हिमांशी के, पर गाइस ऐसा नहीं है क्योंकि फैक्ट्स ज़्यादातर हिमांशी के फेवर में हैं, तो बहुत ही कम लोग हैं जो ऋषि के साइड हैं। और इस बात का सबसे बड़ा रीज़न है कि जिस वीडियो की मदद से हिमांशी ने अपने फैंस को डिवोर्स की न्यूज़ दी, वो वीडियो हिमांशी ने मोनेटाइज नहीं की और ये साबित कर दिया कि ऐसी न्यूज़ को वो पैसा कमाने के लिए यूज़ नहीं करना चाहती और उन्होंने अपने चैनल को वही पुराना नाम वापस दे दिया, Glam Girl, जिसको देखकर फैंस बहुत खुश हैं। वहीं दूसरी ओर ऋषि ने ये सब होने के बाद सबसे पहले तो अपना नया चैनल बनाया Being Rishi के नाम से और तुरंत बैक टू बैक उसमें वीडियोस डालना शुरू कर दिया, क्योंकि वो जानते थे कि उनके डिवोर्स की न्यूज़ बाहर आते ही लोग उनको सर्च करना शुरू कर देंगे और वो इस बात का फ़ायदा उठाना चाहते थे और इस मौके को मोनेटाइज भी कर रहे थे। अब बात करते हैं उन फैंस की जो इस डिवोर्स की न्यूज़ के बाद दोनों के ही खिलाफ है, क्योंकि उनका मानना है कि ऐसे ब्लॉगर्स पैसों के लिए अपनी लाइफ कैमरा में झूठ दिखाते हैं और फैंस को बेवकूफ़ बनाते हैं, क्योंकि डिवोर्स की न्यूज़ से जस्ट चार हफ्ते पहले तक तो यही Glam Couple अपने चैनल पर प्यार भरी वीडियोस डाल रहे थे और एक दूसरे को प्यार से कुट्टू मुट्टू सोना बेबी पता नहीं क्या क्या कह रहे थे और चार ही हफ्ते में डिवोर्स लेने का फैसला कर लिया। ये तो पॉसिबल नहीं है ना। अब आप बताओ कि आप किसके साइड पर हो, ऋषि के या हिमांशी के, या फिर दोनों के ही खिलाफ हो? मुझे कमेंट करके अपना जवाब ज़रूर देना और ऐसी ही छोटे और बड़े पर्दे की गॉसिप के लिए don't forget to subscribe to my channel. Till then good bye guys.